आज मैं कोई डिस लेकर नहीं आई हूं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हों मेडिसिन जो है दवाई है जो घर में बनाई हुई है लोग हजालों लाखों रुपया खर्श कर देते हैं हाट की बिमारी के लिए हाट में ब्लॉकेज होता है आज को बराबर करता है और अगर ट्राइग लिस्तस्राइड अगर ज्यादा हो तो इसको भी कंटूल करता है और पेरलाइट है या नसे में ब्लॉक हो गई है तो उनमें भी फाइदे मंद है मतब वेट लॉक्स के लिए भी बहुत अच्छा है मतब हर तरीके से यह जो बना हुआ यह बहुत ही फाइदे मंद है मैं मैंने सोचा कि हम घर में बना रहे हैं अपने लिए तो क्यों नहां आप लोग को यह शेर करें और यह बहुत ही किम्ती मेडिसिन है आप इसे बनाएए मेरे साथ में देखिए मेरे वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए इसके लिए मै 12-15 लेमन मैंने उसका रस निकाल के रखा है और यह देखिए सेप का सिरका है यह भी एक बाउल लेना है और यह शहत कितने मिलाना है मैं आपको आखिर में बताती हूं पहले हम क्या करेंगे इन सब को मिक्सी में पीस लेंगे यह अधरक और लैसन को पानी डाल कर थोड़ा किंके इस डायरिक नमीपीस जाएगा पिषने के बाद हम इसे कितना पकंएंगे वह आपको बताती पहले पीस कर बताती हूं अद्रक का पेस्ट मैंने बनाया सारे अद्रक और लैसन का पेस्ट बना बना कर मैंने देखिए कड़ाई पर यह छन्नी रखा है इसके जो बारिक छेद है इसके लिए इसमें अब हम इसे चान देंगे और जो बचेगा इसे फिर हम एक दफा मिक्सी में ग्राइड करके अच्छी तरह पीसा और उसको खुब अच्छी तरह चाना और यह देखिए जिए इसका वह निकल गया इसे हम फेकेंगे नहीं इसे मसाले में यूज कर सकते हैं और आब यह लिम्बू का रस है एक बावल यह भी इसमें हम चान देंगे बीज निकाल देंगे आपको रेश्यू बराबर याद रखना है एक बावल रहसुन है जितना आप लशन ले उतना ही अद रख ले उतना ही लेमन जूज ले यह तीनों कॉंटिटी एकदम बराबर होनी चाहिए अब छान के हम क्या करेंगे अब यह देखिए एपल सिर्का है इसे भी हम जितना हमने आद रख लिया है लैजन लिया है उतना ही एपल का सिर्का लेंगे उतना ही भर को अईसी इसमें हम मिला देंगे मिला कर इसे इतना पकाएंगे कि यह तीन पार्ट इसका जल जाए वन फोर्थ रह जाए तो वन जब तक हम इसे पकने देते हैं तक्रीबान आदा पौना घंटा लगेगा इसकी वह कम हो जाएगा आदा घंटा पता नहीं जितना भी लगे क्वांटिटी के उपर डिपेंड खैने देते हम फिर बाद में आपको बताते हैं तीनो लिक्विड पकते-पकते वनों फचया है अब अन्दाजन देखिए देखिए यहां से लेवल उसका कम हुआ वनतर हो गया है अब हम क्या करेंगे गय to Gel कर देंगे और इस इसको हम इस and a होने के लिए रख देंगे जब एकदम ठंडा हो जाएगा तब इसमें कितनी शहद मिलाना है और कैसे खाना है हम आपको बताते हैं अब देखिए हम इसे हमने अच्छी तरह से बिलकुल मिला लिया है दोनों सब होमोजीनियस मिक्चर हो गया एकदम से और तकरीबन आधा से पौना घंटा हम इसे एकदम ठंडा करेंगे क्योंकि ठंडे में हम शहद डालेंगे जरा भी गरम होगा तो शहद नुकसान दे जहर बन जाती है गरम चीजों में डालने के लिए तो हम इसे ठंडा होने तक इंतिजार करके फिर शहद मिलाएंगे फिर आपको हम बताते हैं कि इसका डोस क्या है कैसे इस्तिमाल करना है और अगर देखिए अब हम इसमें ठंडी हो गई है तो अब हम शहद डाल देते हैं शहद तीन बाल डालना है क्योंकि हमने एक तिहाई पानी जला दिया है क्योंकि अद्रक लेशन को हम पीशते वक्त पानी मिलाते हैं तो वो पानी जलना चाहिए ना तो वो पानी जल गया तो उसकी जगा पे हम तीन बॉल तीन कटोरी शहेड डालेंगे तो हमारा ये मिक्सर तैयार होगा अगर आपके बॉल छोटे हैं या कॉंटिटी कम दे रहे हैं हाफ ले रहे हैं तो अपने हिसाब से आप छोटे बॉल के हिसाब से एक बॉल अद्रक एक बॉल लहसन एक बॉल लिमू का रस और एक बॉल सिर्का ये लेके और उसी हिसाब से तीन पार्ट लेमन जूस डाल के मिलाएं अब हम इसो खुब अच्छी तरह से मिलाएंगे आपको मैंने बता दिया है कि इस तरीके से कॉंटिटी मिलाना है आप अच्छी तरह समझ गए होंगे अगर ना समझे तो मुझे कमेंट में जरूर पूछ सकते हैं अब यह मिल गया अब इसके बाद हम इसमें कोई गुटली बाकी न रहे वह देखेंगे कोई अब हम क्या करेंगे हिलाते हिलाते इसको थोड़ा सेट होने देंगे फिर बॉटल में एक बॉटल में भरेंगे तो हम बॉटल में डायरेक्ट तो नहीं डाल सकते हैं त तो इसमें भी चलता है, खराब नहीं होगा, अब इसे हम फिल करेंगे, और इसका फाइदा ये है कि ये दिमाग के दिल की हर एक नस को पूरे जिसम की नसों को खोल देता है, अगर आपको यकीन नहों तो आजमा के देख लिजिए, हमने आजमाया है, इसलिए हम सवाबे जार की तोर पर ये डाल रहे हैं, क्योंकि जिस हकेम से हमने लिया था, वहाँ पर लाइन लगती है इसे लेने के लिए, जल्दी से मिलता नहीं है, तो मैंने सोचा कि क्यों न हमारे भाई बहन जो इस बीमारी से, जो इस चीज़ से परिशान है, लाखों रुपिया होस्पिटल म हम एक महीने में, दस दिन में, दस दिन में भी इसका असर दिखाए देता, महीने में भी असर दिखाए देगा, ज्यादा दिन नहीं खानप पीना पड़ता है, तो आप इसे जरूर आजमाएं, और मेरे बता है, वेन उसके पर चलेंगे, तो इन्शालला जरूर फाइदा हो सबसे में चीज इसको कैसे पीना है वो देखो इसको सुबह निहार मूँ मतलब आप सो के उठें ना ब्रस करें ना कुछ दो चम्मच ले ले और रात को जब सोने जाए अपने बिस्तर पर खाना खाने के बाद तो दो चम्मच ले ले और उसके उपर थोड़ा सा गरम पानी प पीके अराम करें इसके एक गंटे बाद नास्ता करें यह आपका दोसर दो गया अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट डालना ना